नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे channel Dhakar agro farming YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त मनीष धाकड़। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आज हम बात करने वाले हैं मटर की खेती के बारे में, मटर की उन्नत किस्मों के बारे में आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी, तो, तो वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें दोस्तों। किसान भाइयों, सितंबर अक्टूबर के महीने में किसान भाई इस समय जो मटर की खेती करना चाहते हैं, वो सोचते हैं कि कौन सी वैरायटी हमको लगानी चाहिए, कौन सी नहीं लगानी चाहिए। तो हम इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी जानकारी देंगे कि जिससे हमारा उत्पादन पहले आ जाए और समय पर हमारा उत्पादन हो जाए, जिससे उनको बढ़िया उत्पादन भी मिल जाएगा, बढ़िया मार्केट में रेट भी मिल जाएगा और जो उनका उत्पादन होने वाला है वो सबसे अच्छी क्वालिटी वाला रहे। जब भी वो कई बाज़ार में अपनी फसल को लेकर जाएँ, सबसे अच्छी बिके और सबसे अच्छा ज़्यादा रेट दे। आज हम कुछ वेराइटियों के बारे में हम आपको बताएंगे, इन सभी का आप लाभ उठा सकते हैं आराम से। तो चलिए किसान भाइयों, हम आपको सबसे पहली वैरायटी बताते हैं। पहले नंबर पे है पंत सब्जी matar 3। इसका उत्पादन है 40 क्विंटल प्रति एकड़। ये थोड़ी बौने किस्म की होती है। इसकी जो पहली तुड़ाई आपको जो मिलती है 60 से पैंसठ दिन में आपको ये आराम से मिल जाएगी। इसके अंदर जो दाने होते हैं वो कम से कम 9-10 होते हैं आराम से। ये जो वैरायटी है आप ये अगेती किस्मों में चयन कर सकते हैं और इसकी बुआई कर सकते हैं, जिससे आपको सबसे पहले उत्पादन मिल सके। और अब आती है दूसरे नंबर पे जो वैरायटी है, यह है आज़ाद 3। यह जो आज़ाद 3 मटर है, मध्यम अवधि की फसल है यह। इसके अंदर जो आपको उत्पादन मिलता है वो 40 क्विंटल प्रति एकड़ की दर से मिलता है। और जो इसके जो पौधे होते हैं वो मध्यम ऊंचाई के होते हैं। इसके अंदर जो फलियाँ लगती है वो 5 से 6 7 दाने की लगती है। इसको भी आप लगा सकते हैं मध्य अवधि के लिए। अब जो तीसरे नंबर पे जो वैरायटी आती है वो है GS10। ये जो बीज है वो प्राइवेट कंपनी का बीज है। इसका जो उत्पादन होता है वो 50 क्विंटल प्रति एकड़ की दर से होता है। इसके अंदर जो पहली तुड़ाई जो आपको मिलती है वो लगभग 80 से 85 दिन लग जाते हैं आपको। इसके अंदर जो फलियाँ लगती है, इसके अंदर जो दाने होते हैं, इसके अंदर 8 से 10 दाने लगते हैं एक फली के अंदर। और जो इसका पौधे का आकार होता है वो भी मध्यम आकार का ही होता है। दोस्तों, ये काफ़ी अच्छी वैरायटी है, आप इसका भी चयन कर सकते हैं। किसान भाई, अब आती है चौथे नंबर पर, यह है Arli दिसम्बर। Arli दिसम्बर का जो उत्पादन होता है, इसका जो उत्पादन होता है वो 50 क्विंटल प्रति एकड़ की दर से होता है। इसका जो उत्पादन पहली तुड़ाई का जो होता है उसके अंदर लगभग आपको 60 से पैंसठ दिन लग जाते हैं। और इसके जो पौधे होते हैं वो मध्यम आकार के होते हैं। और यदि आप अगेती के अंदर करना चाहते हैं, Arli दिसम्बर और पंत सब्जी matar 3, इन दोनों को आप लगा सकते हैं यदि आपको अगेती बुआई करनी हो तो। अब किसान भाइयों, पाँचवें नंबर पे आती है, उसका नाम है, यह है Ap3। ये जो Ap3 जो आपकी GS10 की जितनी गुणवत्ता रखती है, इसका जो प्रोडक्शन उत्पादन होता है वो 50 क्विंटल प्रति एकड़ की दर से होता है। इसके अंदर भी जो दाने लगते हैं वो 8 से 10 लगते हैं। यह जो पौधे का आकार होता है वो भी मध्यम आकार का ही होता है। इसका जो उत्पादन आपको मिलेगा वो है 70 से 75 दिन के आसपास आपको मिल जाएगा। अब नंबर 6 पर आती है आर्किल। इसका जो उत्पादन प्रोडक्शन है वो है 45 क्विंटल प्रति एकड़ की दर से होता है। इसका जो पौधा होता है वो थोड़ा बौना किस्म का होता है, परंतु इसकी जो पौधे की वृद्धि होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। दोस्तों, जो आर्किल की पहली तुड़ाई होती है ये आपको 60 से पैंसठ दिन के आसपास मिल जाती है। इसके अंदर जो फलियों के अंदर जो दाने होते हैं, आठ से दस दाने आपको आराम से मिल जाएंगे। दोस्तों जो दो तीन वैरायटियाँ हैं इसके अंदर जो दाने मिलते हैं वो आपको आठ से दस दाने मिल जाते हैं इन फलियों के अंदर और क्वालिटी का अच्छा उत्पादन देखने को मिलता है। अब नंबर सात पे आती है बोनविले। जो बोनविले आती है इसका जो इसका जो प्रोडक्शन उत्पादन होता है, इसका जो उत्पादन होता है वो पचास क्विंटल प्रति एकड़ की दर से होता है। इसके जो पौधे होते हैं वो थोड़े मध्यम ऊंचाई के होते हैं। इसके अंदर जो पहली तुड़ाई होती है हमारी, इसके अंदर अस्सी से नब्बे दिन लग जाते हैं। इसके अंदर जो फलियों के अंदर जो दाने लगते हैं आठ से दस शीश में लग जाते हैं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हमने बताया आपको अगेती अगेती मध्यम और लेट वैरायटी के बारे में हमने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया। जो आप जो अगेती खेती करना चाहते हो उसके अंदर जो वो पंत सब्जी matar 3 और आज़ाद थ्री, इन दोनों का आप चयन कर सकते हैं। जो Arli दिसम्बर है उसका भी आप चुनाव कर सकते हैं। और जो G S ten A P three आर्किल है और बोन ville है, ये सब जो सारी वैरायटी है धीरे धीरे आने वाली वैरायटी है। यदि आप इनको लगाएंगे तो इसका जो उत्पादन प्रोडक्शन होगा वो थोड़ा आपको लेट मिलेगा। तो दोस्तों ये थी सबसे अच्छी वैरायटियाँ। यदि आपने इनमें से कोई भी आप वैरायटी लगाई है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपने इस वैरायटी का चयन किया है। और यदि दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यदि फेसबुक पेज पे भी हो तो फेसबुक पेज को भी फॉलो कीजिए, वहाँ पे भी आपको किसानों से जुड़ी सारी जानकारी मिलेगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आप सभी का। जय हिंद।